बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो, नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। अल्लाह का शुक्र है हम सब भी अच्छे हैं और आप सब के लिए भी दुआ करते हैं अल्लाह ताला आप सबको भी खुश रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो यहाँ पे मेरा जो रेसिपी है आज वो है मटन कीमा से जो कबाब बनता है ना सिलबट्टे पे पीस के, तो सिलबट्टे वाली रेसिपी आज आपके साथ लेके आए हैं। जो पहले नानी दादी मम्मी लोग बनाया करते थे ना, वो वाली रेसिपी लेके आए हैं जो झटपट बन के रेडी हो जाएगी। उससे पहले चैनल को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक। तो यहाँ पे जो मटन कीमा होता है उसके जगह आप चिकन कीमा भी ले सकते हैं, मटन कीमा भी ले सकते हैं, एज your wish. जो चीज़ आपके पास अवेलेबल है आप उसके साथ ईजिली बना सकते हैं। मेथड बस इसी को रखिएगा ताकि आपका जो कबाब है वो अच्छी तरीके से बन के रेडी हो जाए, ठीक। तो मैंने यहाँ पे ले लिया है चना का दाल। अगर आप चिकन के साथ बना रहे हैं तो भींगा हुआ चना दाल ले लीजिए, अगर आप मटन के साथ बना रहे हैं तो नॉर्मल चना का दाल ले लीजिए, या आप किसी के भी साथ बनाइए, नॉर्मल चना का दाल को धुल के ले लीजिए। जितना मैंने मटन का कीमा लिया है उससे हाफ मैंने चना का दाल लिया है, ठीक। उसके बाद मैंने डाला है अदरक लहसुन का पेस्ट, फिर मैंने इसमें ऐड किया है नमक, हल्दी पाउडर, गरम मसाला पाउडर। बस इन बेसिक चीज़ों के साथ मैं इसको बना के रेडी कर दूंगी। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी मिर्ची पाउडर, ठीक। उसके बाद क्या डाला मैंने, हल्दी पाउडर, नमक, मिर्ची पाउडर, गरम मसाला, इसके अलावा कुछ भी नहीं जाएगा इसमें। ये आपका कंप्लीट है। इसके बाद आप डाल दीजिए इसमें, मैंने हल्का सा जीरा पाउडर डाला है, एज your wish, आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं, डालना कोई ज़रूरी नहीं है। फिर मैंने यहाँ पे डाल दिया है एक गिलास से ज़्यादा पानी। एक गिलास से ज़्यादा पानी इसलिए कि मटन अभी गलेगा, चना का दाल पानी को अपने अंदर एब्जॉर्ब करेगा, मटन अच्छे से पकेगा, तो इसमें कम से कम मुझे दो गिलास के लगभग पानी लग जाएगा। उसके बाद आप इसको मोहब्बत से चढ़ा दीजिए पकने के लिए और कंटिन्यू चलाते रहिए, थोड़े थोड़ी देर में खोल के और ढक के इसको अच्छे से पका लीजिए। जब भी टाइम मिले थोड़ा सा ये और चला लीजिए। कम से कम इस प्रोसेस में आधे घंटे लग जाते हैं कीमा को और चना दाल को मिक्स होके पकने में। और ये जो प्रोसेस है ये बहुत ही टेस्टी कबाब बनता है। इससे जो कबाब बनता है ना बहुत टेस्टी कबाब बन के रेडी होता है। तो ये जो पानी है वो अच्छी तरीके से सूख चुका है, लेकिन उससे भी अच्छी तरीके से मैं सुखाऊंगी, मतलब एकदम सोना खुशबू जो होता है ना, सोनेपन की खुशबू, अब इसे ज़बान में पानी आ गए <laughs> जो नानी दादी लोग बनाया करते थे ना, वैसा वाला खुशबू। उसके बाद उसको अच्छी तरीके से पीस लीजिए। मैंने यहाँ पे मिक्सी के जार में पीस के इसलिए दिखाया है ताकि मैं बोल रही थी ना सिलबट्टे वाला पीस के बनाऊंगी, तो वही बना रही हूँ। लेकिन आप इसको सूखा इस तरीके से मिक्सी के जार में पीस के बना सकते हैं, टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं बन पड़ने वाला, ठीक। मिक्सी के जार में मैंने अच्छे तरीके से इसको पीस लिया। पीसने के बाद मैंने इसमें ऐड कर दिया है पुदीने की पत्ती, प्याज, बारीक चॉप किया हुआ प्याज, पुदीना, हरा धनिया। उसके बाद इसमें हम ऐड कर देंगे हरी मिर्च। एज your wish, आपको टेस्ट चाहिए हरी मिर्च का तो डालिएगा, नहीं डाल तीखा खाना है तो स्किप कर दीजिएगा। मुझे बच्चों के साथ शेयर करना था इसलिए मैं स्किप कर दी। फिर मैं यहाँ पे डाल दूँगी एक अंडे। आप क्वांटिटी के ऊपर लीजिएगा, मेरे पास एक पाव कीमा था इसलिए मैंने एक अंडा ऐड किया है। अगर आप एक पाव से ज़्यादा कीमा लेते हैं तो आधा केजी के हिसाब से तो आप दो अंडे भी ऐड कर सकते हैं। जितना ज़्यादा अंडा ऐड करेंगे उतना ज़्यादा बाइंडिंग अच्छे से होगी, ठीक ना? तो यहाँ पे बाइंडिंग के लिए मैंने अंडा का यूज़ किया है। उसके बाद मैंने क्या किया, इस तरीके से छोटी छोटी टिकिया बना लिया और अब जो हमारा कबाब है उसको सेप दे देंगे, छोटा छोटा राउंड का सेप दे देंगे कबाब का। तो ये हमारा जो मटन कबाब है वो बन के हो जाएगा रेडी। अब इसको <laughs> देसी स्वाद देने के लिए मैं इसमें डालूँगी सरसों का तेल। बाइंडिंग के टाइम भी आप डाल सकते हो, लेकिन मैंने बाइंडिंग के टाइम पे क्या डाला था, मैंने बाइंडिंग के टाइम पे डाला था अंडा। तो अब मैं डालूँगी सरसों का तेल। मैंने लिया है थोड़ी सी कढ़ाई, ये तवे, तवे, तवा लिया है, लेकिन थोड़ा सा गहला टाइप का लिया है, तवे मतलब कढ़ाई जैसा सेप हो, थोड़ा सा गड्ढा हो जिसमें तो ऑयल मतलब रुक सके। तो अच्छा सा ऑयल ले लिया है मैंने, सरसों का तेल लिया है, मस्टर्ड ऑयल। उसके बाद फिर मैंने इसमें डाल दिया है अपना जो कबाब बना के रखा था ना वो। अब जब अच्छे से डीपली फ्राई करना है, मतलब ना इसको सेलो फ्राई करना है ना इसको डीप फ्राई करना है, जो बीच वाला होता है ना उस तरीके से हमको फ्राई करना है। मतलब ऑयल भी थोड़ा सा हो और ज़्यादा डूबे भी ना, ज़्यादा बाहर भी ना रहे, इस तरीके से। फिर इसको अलट पलट के हम तल लेंगे और इसको कलर दे देंगे, ठीक। इतना स्वाद लगता है ना ये। अब हैदराबाद वगैरह में ना इसी तरीके से जो मटन कबाब का टिक्की होता है, मटन कबाब होता है, वो बनाया जाता है। मैं तो बोलते बोलते ही ज़बान में पानी आ जा रही। और दाल चावल के साथ, पराठे के साथ, पूड़ी के साथ इसका जो स्वाद है वो अमेजिंग लगता है। तो इस तरीके से वहाँ बनाया जाता है। इसमें जो पुदीने की, पुदीना का टेस्ट है, धनिया पत्ती का टेस्ट है, प्याज का, अंडा का, सबका अपना अलग एक फ्लेवर देता है, ठीक। तो आप इस तरीके से अपने घर में मटन कबाब को बहुत ईज़िली रेडी कर सकते हैं, बहुत टेस्टी बना सकते हैं, बहुत अच्छा बना सकते हैं। तो बनाइए, खाइए, इंजॉय कीजिए और कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको ये मटन कबाब कैसा लगा हमारा। मैंने बहुत अच्छी तरीके से प्याज, नींबू, हरी मिर्च के साथ इसको सर्व कर दिया है ताकि आप लोग को अच्छा लग सके <laughs> मतलब इसको लुक वाइज अच्छा लग सके, ठीक। तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसे लगी, इससे पहले आपने इस रेसिपी को कैसे ट्राई किया था या क्या है करके बताइएगा मुझे ज़रूर। बहुत मेहनत के साथ आप लोग के लिए रेसिपी लेके आती हूँ, तो कोशिश करती हूँ कि आप लोग एक लाइक शेयर सब्सक्राइब मुझे ज़रूर देंगे। तो thank you watch for my video, bye bye, अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिएगा, नेक्स्ट वीडियो का वेट।